Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आप सभी का बहुत सारा स्वागत है angel kitchen 2.0 चैनल के ऊपर। आज मैंने बनाया है राजस्थानी स्टाइल मालपुआ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, डिलीशियस, एकदम न्यू स्टाइल। इसमें ख़ास बात ये है कि मैंने इसमें मावा का यूज़ नहीं किया है गाइस, ये बिन मावे का मालपुआ है, रबड़ी वाला, इतना ही ज़्यादा टेस्टी कि मतलब एक बार तो ज़रूर से बना के ट्राई करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मालपुआ बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक लीटर दूध बैठा लिया है गर्म होने के लिए, और दूध गर्म हो रहा है तब तक मैंने निकाल लिया इसमें one teaspoon custard powder. Custard powder बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, तो अगर आपके पास केसर है तो आप केसर का यूज़ कर लें, कस्टर्ड पाउडर अवॉइड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ कस्टर्ड पाउडर ही डालूँगी। तो मैंने इसे अच्छे से घोल लिया, लाइट गुनगुना मैंने दूध लिया था उसमें, और यहाँ है थ्री टेबल स्पून मिल्क पाउडर। इसमें भी हल्का गुनगुना मैं दूध डाली हूँ और इसे भी अच्छे से मिला लूँगी ताकि इसमें गांठ ना पड़ जाए। तो मैं इसे बहुत ही तेज़ी से मिला रही हूँ ताकि अच्छे से ये मिल जाए। और मैंने उसे साइड में रख दिया, अभी नहीं डालना है हमें। अभी मैंने डाला इसमें दो इलायची और बाकी ड्राई फ्रूट्स डाले हैं मैंने, जिसमें था बादाम, काजू और पिस्ता। सारी चीज़ों को बारीक कट कर लिया था। और अब गया जो मिल्क पाउडर मैंने लिया था वो, इसे डाल के हम खौलाएंगे। काफ़ी देर तक खौलाना है आपको, क्योंकि जो दूध है वो बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा लगना चाहिए। और जिस चम्मच से मैं चला रही हूँ उस चम्मच से मैंने दो बड़े चम्मच शुगर लिया है। आप जितना बना रहे हो उतना उस अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो यहाँ शुगर डालने के बाद मैं अच्छे से इसे खौलाऊँगी और तब तक खौलाते रहूँगी जब तक दूध हमारा आधा ना हो जाए। तो बस खौलाते रहना है और काफ़ी हद तक दूध मेरा जल गया है, देख सकते हैं आप। तो इसमें हम धीरे धीरे करके जो घोल था कस्टर्ड पाउडर वाला उसे भी मिलाते जाएंगे। एक ही बार में आपको नहीं मिलाना है, वरना दूध जो है बहुत गाढ़ा हो जाता है और जमने लगता है। तो थोड़ा थोड़ा करके मिलाते जाएंगे। जब भी घोल को डालें तो एक बार उबाल आना चाहिए। जैसे ही एक बार उबाल आए फिर से दोबारा डालिए, फिर उबाल आए फिर से दोबारा डालिए। ऐसे करते करते पूरे घोल को आपने मिला देना है इसके अंदर। जैसे ही पूरा घोल आप डाल देते हो, एक से डेढ़ मिनट तक खौलाना है और उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। आपको याद रहे कि बिल्कुल ठंडा इसे नहीं करना है, ये थोड़ा गर्म रहेगा तभी अच्छा रहेगा, क्योंकि हमें आगे जो रेसिपी तैयार करनी है उसमें गर्म ही चाहिए।
तो फ्रेंड, यहाँ मैंने 200 ग्राम आटा ले लिया है और 100 ग्राम सूजी ले लिया है। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर ली और यहाँ जाएगा दो बड़े चम्मच शुगर। जो चम्मच मैंने लिया है, आप देख सकते हैं चम्मच मेरा बहुत बड़ा है जिससे हम दाल वगैरह चलाते हैं। तो उससे मैंने दो चम्मच इसमें शुगर डाल लिया है। और गाइज़, अगर आपके पास दूध है तो आप उससे भी इसका बैटर तैयार कर सकते हैं, बट मैं ना यहाँ पे पानी यूज़ कर रही हूँ। तो मैं धीरे धीरे इसमें पानी मिलाते जाऊँगी, एक ही टाइम पे आपको पूरा नहीं मिलाना है। बस हमें एक थिक सा बैटर चाहिए जिससे हम पुआ बना सकें। तो यहाँ मैं मिला रही हूँ, मैं इतना देर तक हाथों से नहीं मिलाऊँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है मिलाने में। तो यहाँ मैंने हाफ़ बाउल लिया है मलाई, नॉर्मल मलाई है ये, घर के दूध की मलाई है। तो मलाई डाल के मैंने थोड़ा सा मिलाया और इसे मैं डालूँगी ग्राइंडर जार में, क्योंकि इसमें ना बहुत ही अच्छे से ये मिल भी जाता है और हमें बहुत ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। क्योंकि आप अगर चाहेंगे कि मैं हाथ से फेंट लूँ तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, आपका पंद्रह से बीस मिनट लग जाता है फेंटते फेंटते। तो सबसे बढ़िया ऑप्शन यही है कि आपके पास अगर मिक्सी है तो आप ग्राइंडर जार में इसे ग्राइंड कर लें। तो देखिए कितना जल्दी हो गया। बस इसे थोड़ा सा हम फेंटेंगे, देखेंगे कि इसकी थिकनेस कैसी है। अगर परफेक्ट होगी तो ठीक है, अभी तलना स्टार्ट करेंगे, वरना थोड़ा सा हम पानी मिलाएंगे। तो इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी थी तो इसमें थोड़ा सा और पानी जाएगा, बहुत ज़्यादा नहीं। तो मैं यहाँ जिस चम्मच से फेंट रही हूँ उस चम्मच से दो चम्मच पानी डाली हूँ। पानी डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिलाऊँगी एकदम तेज़ी तेज़ी से। मिलाने के बाद मैंने एक तरफ ना कढ़ाई बैठा दिया है ताकि उसमें जो ऑयल है वो गर्म होता रहे, क्योंकि पहले से भी मैंने बहुत सारी रेसिपी बनाई हुई थी आज, तो लास्ट ये बना रही हूँ। पहले से ऑयल था और भी ज़रूरत था तो मैंने डाला और गर्म हो गया था। तो आपने देखा मैंने कैसे चेक किया। आपने पहले चेक कर लेना है कि ऑयल आपका बहुत अच्छे से हीट हुआ है कि नहीं। अगर अच्छे से हीट हुआ हो तभी आप डालना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ आप अपने अकॉर्डिंग इसकी साइज़ बना सकते हैं। मैं बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं बनाऊंगी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा बड़ा ये अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ डालने के बाद थोड़ी देर छोड़ेंगे और उसके बाद ये बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेता है गाइस। डालने के बाद बस कुछ सेकंड आप छोड़ेंगे तो खुद ये फूलना स्टार्ट हो जाता है। आपने इसे पलटते जाना है, एक एक करके सारे पुए को आप पलट देंगे और जैसे ही आपको लगे कि दूसरी साइड भी थोड़ा सा पक गया है तो बारी बारी से इसे उलट पलट के आप बढ़िया से पका लेंगे दोनों साइड से। हमेशा जब भी पलटना है आपको दोनों साइड से पलटना है, क्योंकि एक साइड से ज़्यादा इसे पका लेंगे तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो दोनों तरफ बराबर आपको पकाना है। गाइज़, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आने वाले हर वीडियो को आप सबसे पहले वॉच कर पाएँ।
और हमारा पुआ एकदम बढ़िया से पक चुका है तो इसे हम निकाल लेंगे और इसे जब निकालेंगे तो जो भी हमने स्पैचुला लिया है उससे बढ़िया से प्रेस करके इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है उसे निकाल देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऑयल रहेगा तो वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल भी हो सकता है। तो यहाँ मैं सारे पुओं को निकाल लूँगी गाइस। और एक बहुत ज़रूरी चीज़ है इसमें कि जो रबड़ी बनाया है हमने, अगर वो बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाए तो उसे आपने फिर से गर्म कर लेना है, और अगर गर्म है तब तो don't worry, आप उसी से सर्व कर सकते हैं। तो मेरी जो रबड़ी थी ना वो बहुत ज़्यादा गर्म थी अभी, क्योंकि मैंने ढक के रखा हुआ था, एकदम ठंडी नहीं हुई थी। तो उसको मैं डालूँगी और ये देखिए कितना परफेक्ट हुआ है। मतलब आप इसे हर फेस्टिवल में बना सकते हैं। तो अगर ये रेसिपी की वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर दीजिएगा। Bye bye.